पाकिस्तान के बड़े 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 स्यासतदान जिनकी बीवियों को देखकर आपके होश उड़ जाएंगे ये चंदेख पाकिस्तानी स्यासतदानों की ऐसी बीविया हैं जिनके सामने बड़ी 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 अदाकारा हैं और मॉडल कुछ भी नहीं है आज की सुडियो में हम आपको पागिस्तानी स्यासतदानों की पांच खुबसर अत्रीन बीवियों के बारे में बताएंगे कि हमारे स्यासतदान कितने शोकीन है वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप तमाम नयाबाब से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो सबस्क्रिबशन का बड़न दबा कर आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर सकते हैं तो चलिए चलते हैं अमीर जादों की अमीरी से रूबरू होने के लिए नाजरीन ये है आईशा अहद मलिक ये नून लीक के साबिक रहनुमा और M.P.A. अहद मलक की सहबजादी है आईशा अहद की पैदाश 4 अक्तुबर 1982 को इसलामबाद में हुई थी ये प्रोफेशन के हिसाब से एक बिजनिस वूमेन है आपको बताते चलें के ये साबिक वजिर आला पंजाब शहबाद शहरीव के सहबजादे P.M.L. नून के लीडर हमजा शहबाद की बीवी है शादी इनकी कब कहा और कैसे हुई ये तो मालूम नहीं नून के आइशा force अकरार कर चुकी है के हमजा शहबाद उनके हकी की शोहर है और दूसरी जानब हमजा शहबाद इस बटा की तरदीद करते वे नजर आते हैं लेकिन आइशा अफ़र और हमजा शहबाद की ये तसावीर उनकी शादी का मू बोलता सबूत है आईशा हैद का कहना है कि उनकी हमजा शहबास के साथ शादी 2010 में हुई थी नमबर 4 डॉक्टर हिराश शफक दोस्तें का नाम डॉक्टर हिराश शफक है नाम से ये डॉक्टर नज़राती है लेकिन पेशे के लिहाज से ये एक एंकर है ये सरकारी चैनल खाजा साद रफीक की एहलिया हैं डॉक्टर हिराश शफक के साथ खाजा साद रफीक की ये दूसरी शादी थी जो खुफिया तोर पर अंजाम पाई लेकिन शादी का बांड़ा तब फुटा जब 2018 के इंतखाबात में साद रफीक ने अपने नॉमिनेशन पेपर्स पर अपनी दूसरी शादी का एतराफ किया दोस्तो लाहोर से तालुक रखने वाली ये हैं मदीहा नकवी जिहां ये भी एक न्यूज एंकरें ये इंतहाई खुबसरत और इंटेलिजन्ट खातुन न्यूज एंकरें इनके वालिद महतरम का नाम सेद निसार हुसेन नकवी है मदीहा नकवी इस वक्त A.R.Y. न्यूज चैनल पर काम कर रही है और अपना मॉर्निंग शो बाखबर सवेरा होस्ट कर रही है आपको बताएं के ये दिलकश खातुन एंकर मशहुर सियासतदान मुतहदा कौमी मॉमेंट के रहनुमा और साबिक M.P.A. सेद फैसल सब्जवारी की बीवी है इनकी शादी भी खुपया हुई थी लेकिन फोटेजिज लीक होने के बाद इनकी शादी का पिंडोरा वोक्स खुलकर सामने आ गया नमबर टू जरताज गुलवजीर जरताज गुलवजीर के नाम से कौन वाकिफ नहीं इनका शुमार पाकिस्तान की खुपसरत और बासलायत सियासी खवातिन में होता है यह पाकिस्तान तहरीक इनसाफ की रहनुमा है और इस वक्त स्टेट फॉर कलेमेंट चैंज की मिनिस्टर भी है लेकिन क्या आपको पता है कि इनका शोहर भी एक सियासतदान है जीहान के शोहर का नाम हुमायू रजा खान अखवंध है यह भी एक सियासतदान है और पीटी आई के रहनुमा है दोस्तो इस लिस्ट में सबसे बड़ा नाम आईला मलिक का है यह मेडम भी एक मीडिया परसनेलिटी हैं साथ ही साथ अपना एक खास सियासी मकाम भी रखती है ये पुरकशिश हसीना भी PTI में शामल है 2002 से 2007 तक कौमी असेंबली की मेंबर भी रह चुकी है आपको बताएं कि आईला मलिक के शोहर का नाम सरदार यार महम्मद रिंद है सरदार यार महम्मद रिंद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बलोचिस्तान के मौजुदा सदर साबिक मने और मुशरफ दोर के फेडरल मिनिस्टर भी रह चुके है सरदार यार महम्मद इस वक्त वजीर आजम इमरान खान की काविना का भी हिस्सा है और खुसूसी मावन भी है सरदार यार महम्मद रिंद और आईला मलिक की शादी भी खुफिया तोर पर हुई थी लेकिन बाद में इस बात का एतराफ कर लिया गया तो नाजरीन ये थी पाकिस्तानी स्यासदानों की खुबसूरत तरीन बीविया वीडियो पसनाई हो तो लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर हमें सब्सक्राइब कर लीजिए